इंटरनेट का अविश्कार से चिंदगी कितनी आराम दायक हो गई है ये एक बैंक करमचारी से अच्छा कौन समझ सकता है बड़े मज़े से बोल देते है भाई सर्वर डाउन है आज काम नहीं हो पाएंगा हम भारतिया खाना खाने के पहले हाथ धोना चरूरी नहीं समझते है मगर खाने के बाद अच्छी तरद होते है काकी मोबाल स्क्रीन पे तेल का दाख न लग चाए हम सबकी बचपन की सबसे बड़ी अफवा दस तक गिनने से पिछली आती है बचपन की एक मज़ेदार यात भारतिय शादी में ये चार चीज़े अवश्य होती है पहला महंदी तूसरा संगीत तिसरा बारात और चौथा एक मुह फुलाई फूपाची पाँच लड़कों को एक बाइक पे देखके ट्रैफिक पुलिस ने रोकने का इशारा किया एक लड़का चलती बाइक से चिल लाया पागल हो गया है क्या तू कहा बैठेंगा सामन्य वक्ती सिर्फ दो टाइम खाना खाता है और व्रत वाला दस टाइम का फलाहार ठूस चाता है हम भारतिय की एक प्रॉब्लम ये भी है कि खाना खाते समय सलात, पापड, अचार, नमकीन सब हो लेकिन यदि टीवी चालू ना हो तो खाना अधूरा सा लगता है जोडिया सिर्फ उपर वाला ही नहीं बनाता हम भी बनाते हैं दही बड़े, छोले भटूरे, पाओ खाजी, पानी पूरी, चाय पकोडे, वगेरे वगेरे पती बोला, चाय की पती कहा रखी है, पतनी उपर मिर्च मसाले वाले खानों में, जो बोर्न विटा का डिबबा है ना, जिसमें मिर्च लिखा हुआ है, उसमें चाय की पती है, पती बेहोश गर्मी का आलम, कुछ यू है, कि कूलर में पानी भरते समय भी, कूलर पूछ रहा है, भईया, पानी गरम तो नहीं है ना अगर आप ससुराल जा रहे हो, तो अपने गाड़ी के कागजात दुरुस्त रखे, नहीं तो मिला हुआ शकून, ठाने वाले फूपा की चेप में पहुच सकता है, सभी पतियों के चन हिट में चारी एक व्रुद्ध महिला, अपने व्रुद्ध पति के चन्मदिन वाले केक के उपर बल्प लगाती है, तो उसका व्रुद्ध पति पुचता है, ये केक के उपर बल्प क्यों लगाया है, व्रुद्ध पतनी, अरे आपका साथवा चन्मदिन है ना, वो साथ मॉम्बति क्यों लगाओ इसलिए 60 वाल का बल्ब लगाया है एक लड़का देर से स्कूल पहुचता है मास्टर लेटके हो गए लड़का भाई खराप हो गई थी मास्टर तो बस से आ जाते लड़का मैं तो बोल रहा था लेकिन आपकी बेटी माने तब ना मास्टर बेहोश एक सच बात कोई किसी का नहीं होता जब दिल भर जाता है तो लोग याद करना भी फूल जाते हैं दोस्तो इसी प्रकार के शुद्ध पारिवारिक चुटकुले देखने के लिए वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है